हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज है जन्माष्टमी, तो जन्माष्टमी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। तो आज हम जन्माष्टमी का प्रसाद बनाएंगे। तो सभी लोग जन्माष्टमी का प्रसाद कुछ ना कुछ बना रहे हैं। तो आज हमने ये लड्डू तैयार किए हैं और ये motichoor के लड्डू नहीं है, पर बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छे लड्डू ये बन के तैयार हुए हैं और बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं लड्डू। तो देखिए लड्डू बनाने के लिए हमने ये साबूदाना लिया, जो छोटा वाला साबूदाना आता है ना, वो वाला साबूदाना हमने लिया। और ये आसानी से मार्केट में आपको मिल जाएगा और बहुत ही बारीक सा होता है, जैसे चीनी होती ना उस टाइप से साबूदाना होता है। तो इसको हमने ले लिया। तो एक कटोरी हमने ये साबूदाना लिया, इसको धुल करके हम और भिगा देंगे। तो पाँच से छः घंटे के लिए इसे हम भिगा के रख देंगे। तो इसमें हमने एक कटोरी पानी डाल करके उसको भिगा के रख दिया है। तो देखिए छः घंटे बाद ये अच्छे से फूल गया है। एकदम देखिए इसका कलर भी एकदम चेंज हो गया, एकदम सफ़ेद हो गया, मोती की तरह खिल गया एकदम। तो अब हम इसके लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं। और जितना ज़्यादा आप भिगा के इसे रखेंगे जितना टाइम के लिए, उतने ही अच्छे से सॉफ्ट लड्डू बनेंगे। तो हमने पाँच से छः घंटे के लिए रख दिया था। अब इधर हमने देखिए कढ़ाई ली है और कढ़ाई में सिर्फ एक चम्मच हम देसी घी लेंगे, बहुत ज़्यादा घी अभी नहीं डालना हमें। और इसमें जितना भी ये साबूदाना है इसको हमने लिया और इसको स्लो फ्लेम पे हम कम से कम दस मिनट के लिए इसको हम पकाएंगे। दस से पंद्रह मिनट लग जाते हैं पकने में इसे। और दस मिनट बाद इसका देखिएगा कलर जो है एकदम सा चेंज हो जाएगा। जो अभी ये बिखरा बिखरा लग रहा है, जब ये पकेगा तो एकदम इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगा। तो हमें कम से कम इसे दस मिनट तक स्लो फ्लेम पे इसे चलाते हुए पका लेना है पहले। तो देखिए दस मिनट के करीब करीब हो गया होगा इसे चलाते हुए। और हमने इसे कंटिन्यू चलाया, बिल्कुल भी छोड़ा नहीं है। और देखिए एकदम इकट्ठा होना यह स्टार्ट हो गया है। और ये अभी आपको लग रहा था कि एकदम बिखरा बिखरा सा है साबूदाना, अब देखिए जैसे जैसे ये पकेगा वो इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगा। और देखिए काफ़ी खिला खिला सा हो भी गया है ये। इसमें हम आपको पास से देखिए इसको दिखा रहे हैं कि बिल्कुल लग रहा है ना कि एकदम पका सा हो गया, एकदम खिला अलग अलग से दाने हो गए इसके, और एकदम सफ़ेद अब नहीं रह गया है, एकदम अच्छे से पक चुका है। तो अब इस टाइम में क्या करेंगे, हम इसमें चीनी डालेंगे। तो चीनी आप एक से डेढ़ कटोरी जितना भी आपको लेना उस हिसाब से लीजिए। हमने एक कटोरी साबूदाना लिया था तो एक कटोरी हमने चीनी डाली है। आप कम ज़्यादा थोड़ा बहुत कर सकते हैं। और उसको हम चलाते रहेंगे। अब इसे हम कंटिन्यू चला रहे हैं देखिए। और इसको अब थोड़ी देर में जो चीनी अपना पानी छोड़ेगी और अच्छे से साबूदाना इसमें और अच्छे से पक जाएगा। तो हमें ये चलाते रहना। और गैस की फ्लेम हमने एकदम स्लो कर रखी है, तो गैस की फ्लेम जो है स्लो रखेंगे हम और अच्छे से इसे चलाते रहेंगे। तो देखिए चीनी ने पानी छोड़ दिया, अच्छे से मेल्ट होने लगा है ये। अब इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा फूड कलर लेंगे। तो जो केसरिया वाला फूड कलर आता है वो वाला लेंगे। तो इस बिल्कुल बाज़ार जैसे लड्डू बन के तैयार होते हैं ये और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो इस टाइप से हमने इसमें कलर ले लिया। कलर से देखिए डालने से कितना अच्छा सा इसका कलर आ गया है।
और इसको हम कंटिन्यू चला रहे हैं। अभी ये जैसे जैसे पकेगा वो इकट्ठा होने स्टार्ट हो जाएगा। तो इस टाइप से हम कंटिन्यू इसे चलाते हुए पहले हम पका लेंगे। तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता इस लड्डू को बनाने में, पर ये कि ये लड्डू खाने भी बहुत टेस्टी होते हैं। तो आप इसे व्रत में बना के खा रहे हैं, क्योंकि आज जन्माष्टमी तो बहुत जगह व्रत भी रहते हैं लोग, तो आप व्रत में खाइए, कृष्ण जी को आप भोग लगा रहे हैं या आपके घर कोई मेहमान आ रहा है तब भी आप इसे बना सकते हैं। बहुत टाइम नहीं लगता इस लड्डू को बनाने में, बस साबूदाना आपका भीगा होना चाहिए। तो देखिए अच्छे से कलर इसमें मिक्स, अच्छे से देखिए मिक्स हो गया। अब इसमें हम खुशबू के लिए एक चम्मच इलायची पाउडर ले रहे हैं, तो इसको हमने डाल दिया। इससे इसका जो खुशबू है ना बहुत अच्छी आएगी और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और देखिए बहुत टाइम तो नहीं लगा बिल्कुल, देखिए अब कढ़ाई छोड़ना स्टार्ट हो गया ये। आप इसे बना रहे हैं तो मोटे तले की कढ़ाई में आप बनाइए, जिसमें भी बनाना है आप मोटे तले कढ़ाई लीजिए और तब बनाइए। और देखिए एकदम अच्छा सा परफेक्ट सा हो गया। अब इसमें हम एक चम्मच देसी घी और लेंगे। तो एक चम्मच हमने शुरू में लिया था साबूदाना को भूनते वक्त, एक चम्मच हमने लास्ट में लिया। इससे लास्ट में हमने लिया तो इससे इसकी जो लड्डू की शाइनिंग भी अच्छी आएगी। जो आप लड्डू बांधेंगे तो हाथ में चिपकेगा भी नहीं। अगर आप चाहें तो आप लास्ट में स्किप भी कर सकते हैं, मगर हमने सिर्फ दो चम्मच देसी घी लिया और छोटे वाले दो चम्मच से दो देसी घी लिया। इसे बहुत अच्छा सा देखिए इसकी शाइनिंग भी आ जाती है और काफ़ी अच्छे से देखिए ये पक चुका और एकदम इकट्ठा होने लगा। तो इसे अब हम बहुत ज़्यादा नहीं पकाएं, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर हम पका देंगे तो फिर लड्डू जो हार्ड हो जाएंगे और जूसी नहीं बनेंगे। तो देखिए इस टाइप से हमने देखिए भूनते हुए अच्छे अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसमें हम लास्ट में खरबूजे के बीज लेंगे। तो एक चम्मच हमने खरबूजे के बीज लिए, इसको डाल दिया। आपके पास खरबूजे के बीज अगर नहीं है तो आप काजू है उसको बारीक बारीक सा कट करके काजू भी आप डाल सकते हैं। पर मेरे पास खरबूजे के बीज हैं और लड्डू में खरबूजे के बीज पड़ते भी हैं, तो इसलिए हमने खरबूजे के बीज डाले। और ये थोड़ा देखने में भी अच्छे लगते हैं, खाने में तो वैसे भी अच्छे होते हैं। और देखिए ये एकदम तैयार हो गया। अब बहुत ज़्यादा इससे हम नहीं पकाएंगे। हमने गैस की फ्लेम ऑफ कर दिया, उसको ढक करके हम रख देंगे ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। उसके बाद जो थोड़ा सा गुनगुना रह जाएगा तब हम इसके लड्डू तैयार करेंगे। तो इसको हम ढक करके रख दे रहे हैं पहले। तो देखिए ये हमें ढक करके रख दिया था, अच्छे से ठंडा हो गया, हल्का सा गुनगुना रह गया है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं कि हाथ जल जाए। तो अब हम इसके लड्डू तैयार करेंगे। देखिए हमने हाथ में कुछ भी नहीं लगाया है, घी वगैरह, ऐसे ही हम इसके लड्डू बनाएंगे। और देखिए अच्छे से बन जाएंगे, क्योंकि हमने जो लास्ट में घी डाला था इसलिए डाला था ताकि देखिए लड्डू में शाइनिंग भी अच्छी आ गई है। और लड्डू देखिए बिल्कुल गोल गोल से बन के तैयार हुए, हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। तो इस टाइप से हम जितने भी लड्डू हैं बना के रख लेंगे। देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है और ये बहुत ही टेस्टी लड्डू बने हैं। कोई नहीं कह सकता इसे देख करके कि ये साबूदाना के लड्डू हैं। ये सभी दूर देखेंगे तो कहेंगे motichoor के लड्डू, बहुत अच्छे लड्डू ये बन के तैयार हुए। तो इस टाइप से जितने भी लड्डू हैं पहले हम लड्डू पूरे बना ले रहे हैं, उसके बाद हम आपसे मिलते हैं। तो देखिए सारे लड्डू बन के तैयार हो गए। देखिए कढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं चिपका है और मैंने हाथ में बिल्कुल भी घी नहीं लगाया था, जो हमने लास्ट में घी डाला था उसी से सारे लड्डू बन के हमने तैयार किए हैं। देखिए हाथ में भी घी लग रहा है, तो हमने सिर्फ दो चम्मच हमने देसी घी लिया। तो देखिए कितने अच्छे से लड्डू बन के तैयार हुए। अब इस पर क्या करेंगे, हम ऊपर से हमने काजू जो है बीच से कट कर लिया था और काजू लगा देंगे। तो काजू लगाने से क्या होगा, थोड़ा देखने में और अच्छा लगने लगता है ये। अगर आप चाहो तो काजू स्किप भी कर सकते हैं, पर ये केवल हमने इसे इसलिए रखा ताकि देखने में अच्छा देखे। हम तोड़ के दिखाना है कितने जूसी बने हुए हैं ये, ये बहुत ही टेस्टी लड्डू बने हैं। तो बिल्कुल ये motichoor के जो लड्डू बनते हैं ना, सिर्फ उसी टाइप से बने हुए ये लड्डू। तो इस टाइप से एक एक करके हम सब में काजू लगा दे रहे हैं और देखिए लड्डू बन के ही तैयार हो गए। मुश्किल से पंद्रह मिनट लगता है इस लड्डू को बनाने में, बहुत टाइम नहीं लगता। तो ये जन्माष्टमी पे आप भी इसे बनाइए, कृष्ण जी को भोग लगाइए, काफ़ी टेस्टी बनती है। इन्हें आप एक हफ्ते तक स्टोर करके भी रख। तो अगर ये लड्डू की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thank you.